आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको अमेरिका जाना है तो ये नए रूल्स के साथ जाना होगा। आपको पता ही है यूके में नया स्ट्रेन आ गया है, तो अब धीमे धीमे सारे देश जो हैं वो अपने फ्लाइंग रूल्स को बदल रहे हैं। तो क्या रूल्स है हम इस लेक्चर में जानेंगे। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, आप देख सकते हैं कितना अट्रैक्टिव ऑफर्स है। हमने Test Series आईबी की यूपीएससी पे भारी डिस्काउंट दिया है, तो आप जरूर अवेल करें। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, अपडेट्स डालूँगा जब मैं अगले महीने से ट्रैवल करूँगा, और 8 से 10 तो मैं क्वेरीज आंसर करता ही हूँ। एक दो दिन लेट हो जाता है, इतना परेशान मत हुआ करो, तो चिल्लाने लगते हो मेरे ऊपर। तो यूएस का जो सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल है, सीडीसी, उन्होंने covid-19 पेशेंट्स को रियायत तो नहीं दी है, बट थोड़ा सा और मुश्किल कर दिया है। पेशेंट्स नहीं, मतलब जिनको जो भी अमेरिका जा रहे हैं, पेशेंट्स नहीं। इसमें पहले क्या था, अभी आप कहीं पे भी जा रहे हैं, किसी भी देश में जा रहे हैं, तो आपको कम से कम नेगेटिव रिपोर्ट तो देनी पड़ेगी। covid-19 टेस्ट आपने करवाया और नेगेटिव रिपोर्ट दो। अब यहाँ पे जो भी पैसेंजर्स जा रहे हैं अमेरिका में, उनको नेगेटिव टेस्ट रिपोर्ट तो देनी ही है। 3 दिन के अंदर अंदर वो टेस्ट जो है वो करवाया होना चाहिए। 72 घंटे का टाइम है, जैसा यूके ने किया था। आपको पता ही है कि यूके और भारत में अभी भी फ्लाइट जो है वो उड़ तो रही नहीं है। साथ ही साथ यूके में पता नहीं कब तक लॉकडाउन चले। पूरे यूरोप में ये नया स्ट्रेन फैल गया है, भारत में भी देखा गया, तो हमको एहतियात बरतने की जरूरत है। अच्छी बात यह है कि पूरी दुनिया भर में वैक्सीनेशन जो है वो शुरू हो गया है। हमारे यहाँ भी वैक्सीनेशन अभी 2 दिन में शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे यूके सरकार ने ये ब-, जो, अ, रूल्स, अ, अ, बनाए थे सेम टू सेम वो अमेरिका ने भी छाप दिए हैं। अब इसमें क्या है आप देख लीजिए कि 26 जनवरी से जो एयर पैसेंजर्स है जो अमेरिका जा रहे हैं, 3 दिन पहले उनको covid-19 रिपोर्ट देनी पड़ेगी, उनका टेस्ट हुआ होना चाहिए, या तो रिटन, रिटन डॉक्यूमेंटेशन हो लेबोरेटरी का, या फिर पेपर, या फिर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म, किसी भी तरीके से आपको रिपोर्ट देनी है कि आप पॉजिटिव नहीं हो, आप नेगेटिव हो, आपको covid-19 नहीं है। तो एयरलाइंस ने यह बोला है कि आप negative test result for all passengers you have to confirm. अगर आपको covid-19 है तो आप नहीं जा सकते, 72 घंटे पहले आप टेस्ट करवाइए, 3 दिन से पुराना वो टेस्ट नहीं होना चाहिए। अगर पैसेंजर्स ये नहीं करवाते हैं, उड़ने के समय ये डॉक्यूमेंट्स नहीं देते हैं या टेस्ट नहीं करवा रहे हैं, तो एयरलाइंस उनको चढ़ने नहीं देगा। तो ध्यान, अगर आप अमेरिका में जा रहे हैं ना तो बहुत ही ध्यान से चाहिएगा, क्योंकि airlines must deny boarding to the passenger if you are not taking the test. आगे क्या है, एग्जेम्पशंस क्या है। covid-19 टेस्ट सर्टिफिकेट अगर आप अमेरिका जा रहे हैं तो कुछ एग्जेम्पशंस हैं। देखिए, अगर आप covid-19 या कोई भी पैसेंजर को coronavirus हो चुका है बीते तीन महीनों में, तो वो एक डॉक्टर से बस लेटर ले आए कि उनको ट्रैवल करने दें, and it will serve as the documentation of recovery. मतलब अगर आपको covid-19 हुआ है तो क्या आप जा सकते हैं? बिल्कुल जा सकते हैं, बस आपको डॉक्टर के पास जाना है। बीते तीन महीनों की बात हो रही है, इससे पहले हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है, तब तो आप वैसे भी जा सकते हैं। लेकिन अगर बीते तीन महीनों में आपको covid-19 हुआ तो आप थोड़ी ना टेस्ट करवाओगे। तो आपको covid-19 हुआ तो आप डॉक्टर के पास चले जाओ, आप डॉक्टर के पास बस एक लेटर लिखवा के ले आओ कि ठीक है आप रिकवरी प्रोसेस में हो तो आप बिल्कुल जा सकते हो। In case someone can produce documentation of recovery, they do not need to produce a negative test certificate. अगर आप डॉक्यूमेंटेशन ऑफ रिकवरी दे रहे हैं तो आपको नेगेटिव टेस्ट सर्टिफिकेट देने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आप दोनों ही नहीं दे रहे हो, ना ही आप टेस्ट सर्टिफिकेट दे रहे हो, ना ही आप डॉक्यूमेंटेशन ऑफ रिकवरी दे रहे हो, तो एयरलाइन बोलेगी निकलो, पहली फुर्सत में निकलो, यहाँ पे बोर्ड करने की कोई जरूरत नहीं है। तो ऐसा है भैया। अब देखो, ट्रैवल करना है तो जाना, ये सब तो करना ही पड़ेगा। कुछ लोगों को तो बहुत ही मजबूरी है क्योंकि वो अमेरिका में काम करते हैं, लेकिन जिनकी मजबूरी नहीं है वो भैया अभी भारत में ही रहे, ज्यादा इधर उधर ना घूमे। अब इससे पहले हम दो तीन चीजें और समझें। 12,700 सब्सक्राइब नहीं, सॉरी 12,800 हो गए हैं अब। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आपको पीडीएफ्स मिल जाएगी सारी। अब जब आप पहुँच गए अमेरिका में तब क्या करना है? जैसे ही आप अमेरिका में पहुँचे, ये तो पहुँचने से पहले की बात है, फ्लाइट बोर्ड करने से पहले आपको ये सब करना है। तो जब आप अमेरिका पहुँचेंगे तो आपको तीन से पाँच दिन बाद फिर से टेस्ट किया जाएगा और सात दिन तक आपको घर में होम क्वारंटीन रहना ही है। तो यहाँ पे covid-19 अमेरिका की तो वैसे ही बैंड बजी पड़ी है ना, दुनिया भर में भैया बत्तीस करोड़ की पॉपुलेशन में इतने सारे केसेस आ रहे हैं, करोड़ों करोड़ों केसेस आ रहे हैं अमेरिका में, तो बहुत बुरी हालत है अमेरिका की। अब जो बाइडेन आ गए, अब देखेंगे वो क्या करेंगे। तो अमेरिका में वैसे ही बहुत हालत खराब है और नया स्ट्रेन और बैंड बजाएगा। तो इसीलिए अमेरिका ने बोला है कि भैया तुम यहाँ पे आओ, छह सात दिन तक आराम से घर पे रहो, बाहर निकलने की जरूरत नहीं है ताकि इन्फेक्शन ना फैले। यूके ने भी सेम चीज की थी, उन्होंने भी अपने फ्लाइंग रूल्स को अपडेट किया था, यूके में बहुत जरूरी भी था। उन्होंने भी यही बोला था कि अगर आपको आना है तो तीन दिन पहले आप हमको, मतलब यही सारी चीजें जो मैंने आपको बताई, यही बोला था कि दस दिन के लिए आइसोलेट करो, तीन दिन से पहले टेस्ट रिपोर्ट दो, टेस्ट सर्टिफिकेट दो, वरना हम आपको आने नहीं देंगे, वरना हम डिनाई कर देंगे। अब आपको पता ही है कि अमेरिका और यूके की अभी जो फ्लाइट बहुत ही कम चल रही है, एयर बबल एग्रीमेंट आप अरेंजमेंट पता ही होता ना कि मेरे यहाँ से तुम्हारे यहाँ फ्लाइट जाएगी, तुम्हारे यहाँ से मेरे यहाँ फ्लाइट जाएगी, यही एयर बबल पूरी दुनिया में नहीं, ये दो कंट्रीज एक दूसरे के बीच में अरेंजमेंट करते हैं। तो यहाँ पे अभी तो भारत और यूके के बीच में आठ जनवरी तक तो बैन ही थी फ्लाइट, उड़ ही नहीं सकती थी, सस्पेंडेड थी, क्योंकि पहले दोस्तों इकतीस दिसंबर तक थी और बाद में आठ जनवरी तक कर दिया गया। तो यूके में नया स्ट्रेन आ गया है और वो स्ट्रेन अगर हम फ्लाइट्स को नहीं रोकेंगे तो पूरी दुनिया में फैल जाएगा और, और खतरनाक, क्योंकि अभी तो वैक्सीनेशन का काम ही चल रहा है ना। और मैंने आपको बताया था कि अगर आपको वैक्सीन लग गई तब भी आप कोरोना फैला सकते हैं और आपको हो भी सकता है।
ठीक है, क्योंकि वैक्सीन धीमे धीमे काम करेगी, एक महीने के बीच में दूसरी डोज लेनी है, अभी सारी वैक्सीन की दो डोजेस आपको लेनी है, है कि नहीं? तो इसीलिए अभी अमेरिका और इंडिया की बात करें तो कौन-कौन सी एयरलाइन है? यूनाइटेड एयरलाइंस, ये कहां पे? Delhi Newark, Delhi Chicago, Delhi New York, Bengaluru San Francisco और मुंबई न्यूयॉर्क। ठीक है, यूएस एयर इंडिया और यूनाइटेड एयरलाइंस, ये इन तीनों रूट पे काम करती हैं। तो अगर आपको अमेरिका जाना है तो इन रूट से आप जा सकते हैं। ये लेक्चर था दोस्तों, आई होप आपको समझ में आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.